Hello guys, welcome to our channel. और आज की इस वीडियो में हम important topics of economics के बारे में पढ़ने वाले हैं। इससे पहली वाली वीडियो में मैंने आपको एक ब्रीफ ओवरव्यू दिया था कि हम हमारे कौन से मेन सब्जेक्ट है जिन पे हमें फोकस ज़्यादा देना है और हम किस तरीके से अपने UPSC के prelims हो गया या किसी भी jamia rca हो गया या jamia hamdard हो गया, कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन जो फ्री ias कोचिंग प्रोवाइड कराता है उसका एंट्रेंस कैसे क्लियर करेंगे, किन सब्जेक्ट पे हमें ध्यान देना है, रिवीजन स्ट्रेटजीज वगैरह या नोट मेकिंग से रिलेटेड अगर आपको वीडियोस चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसके ऊपर भी आपको डिटेल वीडियो बना दूंगा। हर किसी का रिवीजन करने का तरीका अलग होता है, उन तरीके के बारे में भी बता दूंगा आप किस डिफरेंट तरीके से, कितने डिफरेंट तरीके से रिवीजन कर सकते हैं, और वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्जामिनेशन को क्लियर करने के लिए। अब आज हम बात करने वाले हैं important topics of economics. Economics वही one of the major subject जो मैंने आपको बताए थे कल, polity, economy, geography and environment में से, तो ये हमारा economics है। तो इस, इसके बारे में आज हम देखने वाले हैं। देखिए, economics में जो है वो है करंट अफेयर का बहुत बड़ा रोल रहता है, इसलिए कभी भी आप प्रिपेयर कर रहे हैं किसी भी एग्जामिनेशन के लिए, एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप अपने करंट अफेयर पे कमांड रखें। लेकिन economics का करंट अफेयर भी तभी समझ में आता है जब हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट जो होते हैं वो हमारे पढ़े हुए होते हैं, हमें बेसिक कॉन्सेप्ट हमें पता होते हैं। तो बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पहले एनसीईआरटी पढ़ें। ओके, अगर आपका बैकग्राउंड नहीं है economics में या आप कॉमर्स बैकग्राउंड से नहीं है या कभी आपने economics नहीं था आपके स्ट्रीम में, तो आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा पहले आप एनसीईआरटीज़ पढ़ें, फिर उसके बाद आपको थोड़ा चीज़ों को समझने में आसानी होगी, जो भी टर्मिनोलॉजी यूज़ की जा रही है वो भी आपको समझ में आएगी। ओके, अब ये जो टॉपिक्स हैं, ये टॉपिक्स ये नहीं कह सकता मैं कि ये सारे हैं, बट हाँ ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो मैंने देखे हैं पिछले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में, और आपका जो jamia rca है और jamia hamdard rca है, ये, ये इंस्टीट्यूशन इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं। अगर ये आपको क्वेश्चन की फॉर्म में नहीं मिलेंगे तो मैं आपको इतना गारंटी दे सकता हूँ ये आपको स्टेटमेंट की फॉर्म में मिल जाएंगे। अगर आपने इन टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ा होगा तो आप स्टेटमेंट को एलिमिनेट कर लेंगे ईजिली। ओके, तो इस वजह से ये चैप्टर्स आपके बहुत, ये टॉपिक्स आपके इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। पहला हमारा इन्फ्लेशन के बारे में हमें पढ़ना होगा। इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन क्या होता है इसके बारे में। अब इन्फ्लेशन जैसे मैं आपको बता रहा हूँ तो इन्फ्लेशन भी बड़ा topic है। आप जब इसे पढ़ेंगे, आप जब इसके वीडियोस वगैरह देखेंगे या आप सर्च करेंगे यूट्यूब पे या बुक से पढ़ेंगे तो आपको इन्फ्लेशन का पूरा पूरा चैप्टर मिल जाएगा। तो इन्फ्लेशन को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है और साथ ही साथ इन टॉपिक्स को करंट से रिलेट करते हुए चलना है, क्योंकि जब आप इन्फ्लेशन पढ़ रहे हैं तो जो भी करंट में चल रहा है इन्फ्लेशन से रिलेटेड तो वो आप उससे अपना कवर करते रहेंगे, क्योंकि करंट से भी क्वेश्चन उठ के आएगा।
फाइव ईयर प्लान्स हो गए, ओके, फाइव ईयर प्लान्स में क्या होता है, जनरली ये एक स्कीम दे देते हैं और फिर पूछते हैं कौन से प्लान में इंप्लीमेंट की गई थी, तो ये आपको फाइव ईयर प्लान के बारे में पता होना चाहिए। कैपिटल एंड मनी मार्केट हो गई आपकी, लैंड रिफॉर्म्स जो हुए अभी तक हमारे इंडिपेंडेंस से लेकर के अभी तक, आपको उसका आइडिया होना चाहिए कि क्या क्या लैंड रिफॉर्म हुए हैं हमारे। ओके, टैक्स सिस्टम, हमारे जो भी टैक्स सिस्टम है कैसा है, टैक्स सिस्टम की बात कर रहे हैं तो हमारा इनडायरेक्ट टैक्स आ जाता है, एक डायरेक्ट टैक्स आ जाता है, और फिर उसमें हम देखेंगे जीएसटी, तो जीएसटी कब इंप्लीमेंट हुआ, उसके क्या हमें वो हुए रीज़न, मतलब आपको पीछे पूरे क्वेश्चन पूछने अपने आप से, व्हाट व्हेन वाई हाउ, है ना। तो ये जब आप पूछते रहेंगे अपने आप से तो आपको चीज़ें समझने में बहुत आसानी होगी। डब्ल्यू डब्ल्यू टी ओ के बारे में आपको पढ़ना है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ना, और ट्रीटीज़ जैसे होती है ना, रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट्स वगैरह जो होते हैं, उसमें इंडिया के अगर किसी से ट्रेड एग्रीमेंट है तो उसके बारे में आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। और हमारा डी टी ए के बारे में आपको पता होना चाहिए। आप इन्हें जब सर्च करेंगे ये ट्रीटीज़ के बारे में आपको ईजिली मिल जाएगा। अब बात करते हैं हम ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में। अब ग्रीन रेवोल्यूशन सिर्फ ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में नहीं पढ़ना, अब इसमें ब्लू रेवोल्यूशन हो गया, जितने भी तरह के, के रेवोल्यूशन हुए हमारे एग्रीकल्चर में या फार्म इंडस्ट्री में, तो उनको भी आपको पढ़ना है। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं, इंडेक्सेस जैसे होते हैं हमारे <coughs> जैसे हमारे इंडेक्स होते हैं, अ, हमारे हो गया होलसेल प्राइस इंडेक्स हो गया, है ना, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स हो गया हमारा, और एक होता है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। तो ये इंडेक्सेस आपको पता होने चाहिए। तो इंडेक्स के बारे में और डेप्थ में पढ़ना है, डब्ल्यू पी आई क्या है क्या नहीं है, वो सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। बस मैंने आपको यहाँ पर मैं बता रहा हूँ। अब बात करते हैं फिस्कल पॉलिसी के बारे में आपको पढ़ना है, और जीडीपी हो गया हमारा, जीडीपी से जो भी एसोसिएटेड कॉन्सेप्ट है, तो जीडीपी अगर आप मैक्रो economics आपने देखी होगी, अगर पढ़ी होगी तो आपको आइडिया होगा। मैक्रो economics को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, इलेवन ट्वेल्थ की मैक्रो economics, तो उसमें ही आपको जीडीपी वगैरह, नेशनल इनकम वगैरह देखने के लिए मिल जाती हैं। अगर आप अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपके कॉन्सेप्ट ईजिली क्लियर हो जाएंगे। ओके, पीडीएस के बारे में पढ़ना आपको, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के बारे में, और इंपॉर्टेंट स्कीम्स, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है जो भी हमारी करंट में चल रही हैं या जो भी ये मैंने आपको टॉपिक्स बता रहा हूँ इनसे रिलेटेड कोई स्कीम चल रही है, तो आप फिर क्या करना है, आपको वो स्कीम अच्छे से याद कर लेनी है, आपको रखना है, रिवाइज करना अच्छे से। आगे हम बढ़ते हैं, इंक्लूसिव ग्रोथ से रिलेटेड हो गया, डिसइन्वेस्टमेंट वगैरह होती है, एक होता है इन्वेस्टमेंट, एक होता है डिसइन्वेस्टमेंट, तो वो सारी चीज़ें हमें देख के चलनी है। अब अगर हम बात करें फॉरेन ट्रेड की, फॉरेन ट्रेड में हमारा एक्सपोर्ट कितना है किसी पर्टिकुलर कंट्री के साथ, इंपोर्ट कितना हम कर रहे हैं, ओके, और balance of payment, F D I, F D I, okay, foreign direct, foreign direct investment कितनी हो रही है, है ना, फिस्कल डेफिसिट क्या है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। अब ऐसे ही आगे बढ़े हम बैंक सर्विस में, आप बैंक, एक तो आपको बैंक के बारे में पता होना चाहिए, schedule bank, non schedule bank, commercial bank, okay, इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। और आपका हो गया नाबार्ड हो गया, एग्जिम हो गया, मुद्रा हो गया, एक्सेट्रा, मतलब आपको इन बैंक्स के बारे में पता होना चाहिए और इनकी सर्विस, जो बैंकिंग की जो सर्विस है उसके बारे में भी थोड़ा आइडिया होना चाहिए। और आरबीआई, ये कोई ये मतलब कि one of the important topic और है कि मतलब आरबीआई के बारे में तो आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, उसके रोल क्या है, फंक्शन क्या है, उसका क्या रोल है हमारी कंट्री में, तो वो सारी चीज़ें आपको पढ़ के चलनी है। कौन कौन सी पॉलिसीज़ वो बनाता है, और आपका जैसे फिस्कल पॉलिसी हो गया, मॉनेटरी पॉलिसी हो गया, इनके बीच में रिलेशन क्या है, इनके बीच में डिफरेंस क्या है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। अब जब बैंक की बात छिड़ी है तो इसमें आपका रेपो रेट आ जाता है, फिर रिवर्स रेपो रेट आ जाता है, आपका सी आर आर हो गया, एस एल आर हो गया, ओ एम ओ हो गया, बैंक रेट हो गया, इंटरेस्ट रेट हो गया, एक्सेट्रा। ये आपको ये जो है ना टर्म आपको पता होना चाहिए। अगर आपका बैकग्राउंड नहीं है कॉमर्स से तो या फिर अगर आपने नहीं पढ़ी है economics तो आपको बहुत मुश्किल होगी इन्हें समझने में। पहले तो इसे पहले से अपना क्लियर करके चलें, ओके। अभी आपको समझ में नहीं आएगा सी आर आर क्या है, एस एल आर क्या है, अगर आपने कभी नहीं पढ़ा होगा तो। अगर आपने पढ़ा है तो इन्हें और अच्छे से अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करके चलें, क्योंकि इसी में क्या करेगा वो स्टेटमेंट दे देगा यूपीएससी ऐसी या फिर घुमा देगा आपको। जो भी ये jamia rca हो गया, jamia hamdard हो गया, ये सेम यूपीएससी के पैटर्न पे सेट करते हैं क्वेश्चंस। और अब तो इनका लेवल भी हाई होता जा रहा है, जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ रहा है तो jamia rca और jamia hamdard ये भी जितने भी इंस्टीट्यूशन है ये अपना लेवल बढ़ा रहे हैं। तो इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। इन पे आप कमांड कर लेंगे तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपको ये स्टेटमेंट में इनसे रिलेटेड ज़रूर कोई ना कोई स्टेटमेंट या क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। ऐसा हो गया आपका मॉनेटरी पॉलिसी के आपको बारे में आपको पढ़ना है। अब इसमें, अ, रिसीप्ट हो गया, कैपिटल अकाउंट क्या होता है, टैक्स रेवेन्यू, एक्सपेंडिचर, बजट से रिलेटेड है थोड़ा ये, और इकोनॉमिक सर्वे, बजट के बारे में आपको पढ़ना है, revenue receipt, revenue expenditure, capital receipt and capital expenditure, और जो भी इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस होते हैं वो, और रिपोर्ट्स वगैरह जो भी हैं हमारी, ओके, economics से रिलेटेड जो भी हमारी रिपोर्ट्स आ रही हैं, जो उसमें हमारी क्या रैंकिंग है, हर चीज़ इंडेक्स में देखना है, तो वो सारी चीज़ें आपको कवर होनी चाहिए। डिमांड एंड सप्लाई के बारे में आपको पता होना चाहिए कि आपको वो पूछ लेगा कि मतलब वैसे ही माइक्रो economics का थोड़ा सा topic कह सकता है आप, जैसे इसमें ऐसे भी दे सकता है इन्फीरियर गुड्स है तो उसका अगर डिमांड बढ़ रहा है सप्लाई कितनी होगी, मतलब पूरा मतलब आपको घुमा देगा इसमें। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ ये आपको अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, सिर्फ स्टेटमेंट पढ़ने से बात नहीं बनेगी, इस चीज़ को ध्यान रखें। <coughs> आगे बढ़ते हैं हम। इकोनॉमिक एक साइकिल हमारा देखें, रिसेशन आता है, डिप्रेशन होता है, स्लो डाउन होता है, इकोनॉमिक में बूम भी देखने के लिए मिलता है। तो ये जो है ना कॉन्सेप्ट आपको पता होने चाहिए, कब बूम आ रहा है, कब डिप्रेशन हो रहा है, कब स्लो डाउन हो रही है हमारी इकोनॉमी, तो वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। सिक्योरिटी मार्केट में जैसे मैंने आपको बताया, आपको मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट के बारे में पढ़ना है, और सेबी, सेबी के बारे में, सेबी एक इंस्टीट्यूशन उसके बारे में पढ़ना है आपको, बॉन्ड्स के बारे में पढ़ना है, ओके। अ, डिबेंचर हो गए कि डिबेंचर क्या होते हैं, ऑथराइज्ड कैपिटल क्या होती है, इशूड कैपिटल क्या होती है, ट्रेजरी बिल क्या होते हैं, ये सब आपको पढ़ना है। और नीति आयोग से रिलेटेड भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि one of the important institution है हमारी कंट्री का, तो इसके बारे में भी आपको आइडिया होना चाहिए। तो ये कुछ टॉपिक्स थे जो मुझे लगता था कि economics के हिसाब से लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए। और हो सकता है इसमें कुछ टॉपिक्स रह गए हों तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, तो आने वाली वीडियो में मैं वो भी बता दूंगा, जो लोग आप कमेंट करेंगे तो और बच्चों को हेल्प हो जाएगी। तो ये टॉपिक्स हैं, तो इन पे आपको कमांड होनी चाहिए। और प्लस इसमें आप करंट अफेयर का रोल नहीं भूलना है आपको, क्योंकि करंट अफेयर तो है ही।
करंट अफेयर के बगैर समझ लीजिए ये टॉपिक्स अधूरे हैं, तो करंट अफेयर पे आपकी कमांड होनी ही चाहिए और ये सारी चीज़ें पढ़नी है। अगर आप सोर्सेज की बात करें तो आप रमेश सिंह भी, रमेश सिंह की भी एक बुक आती है और एक संजीव वर्मा भी होगी और एक श्री राम ias करके भी होती है उनकी, इनमें से आप कोई सी बुक पढ़ सकते हैं। बट देखिए बुक पढ़ने से पहले आप कोई भी बुक पढ़ें पर उसका मल्टीपल रिवीजन वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है और प्लस ये जो मैंने आपको टॉपिक्स बनाए बताए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। कहीं पता लगा आप पेज टू पेज पढ़ने से पहले ना एक बार इंडेक्स ज़रूर चेक करें। कोई भी बुक आप पढ़ रहे हैं तो आप पहले एक बार इंडेक्स ज़रूर चेक करें और उसके फिर हमारे UPSC के या किसी भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में बैठ रहे हैं तो उसके देखें कि ये क्वेश्चन आया है कि नहीं आया है। फिर उसके हिसाब से आप इंडेक्स के इस इंडेक्स में देख करके प्रायोरिटाइज करें कि आपको क्या पहले पढ़ना है। वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आप सीधा पेज टू पेज पढ़ डालें, ठीक है। थोड़ा आपको स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा तभी आप सक्सीड कर पाएंगे। ओके गाइज, अपने अब देखिए मैंने ये बना दिया important topics ऑफ economics, ऐसे ही करके मैं ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री हो गया और आपके जितने भी इन्वायरमेंट हो गया उनसे रिलेटेड भी आपको ला के दे दूंगा, बस आपको पढ़ना है। और जब तक या और जब तक के लिए आप जो भी हमारी वीडियोज़ हैं, इससे पहले डाल, डाल रखी हमने ज्योग्राफी, तो वो भी आप देख सकते हैं।